स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। आई होप आप सब ठीक हैं और फरी बच्चों का ध्यान रख रहे हैं। गर्मी का मौसम है, इसलिए बिल्लियों के लिए और डॉग्स के लिए पानी का जो बोल है वो बाहर घर के रखना मत भूलिएगा। और अब आ जाते हैं madam और जनाब पे। जिस दिन मैंने पॉडकास्ट डाली थी ऑलमोस्ट उसी दिन इनका एक व्लॉग आया था। Um, और वो उसी बात पे आया था जो मैंने उसी दिन की पॉडकास्ट में रेस करी थी एंड that was कि भाई इस बार जनाब को क्या हुआ? लप्पू जनाब क्या madam के लिए इतना भी नहीं कर सकते कि वो हमेशा का ट्रेडिशन जो कि madam के हिसाब से लप्पू जनाब हमेशा निभाते हुए आए हैं, वो इस बार भी वही सब करते। क्या इस बार ईद नहीं मननी थी? क्या इस बार सेलिब्रेशन नहीं होनी थी? होनी थी, बल्कि इस बार तो और भी ज़्यादा बड़ी सेलिब्रेशन होनी चाहिए। इनके घर पे एक बहुत ही प्यारी सी ऊपर वाली की ब्लेसिंग आ रखी है and that is their son, जो कि बहुत प्यारा सा है, जिसको बहुत ज़्यादा व्लॉग्स पे यूज़ किया जाता है। खैर coming to the main point, तो बहुत सारे इनके सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने कहा कि भाई आप इस बार चूड़ी लेके क्यों नहीं आए। ये जो लहर उठी थी ये साहिबा के व्लॉग से उठी थी, जिसने दो दो बार इस बात पे एम्फेसिस दी, भाई चूड़ी नहीं लाए, हाँ सच मेरी कसम खाओ, मेरी कसम खाओ, जाहिद क्या बोल रहे हो अम्मी, भाई चूड़ी नहीं लाए, भाई चूड़ी नहीं लाए। जब पता है वो बार बार रीजनिंग भी दे रही है, अच्छा बेबी की वजह से हो सकता है ना, हम्म बेबी की वजह से। बट अब मुझे ना ये बात जाननी है कि हर चीज़ ना करने के लिए लप्पू जनाब बेबी का कारण कैसे दे देते हैं। और खैर ये तो साहिबा ने कहा था, मेन कारण जो है वो madam ने जो बताया है मैं सुन के दंग रह गई, हैरान हो गई। फिर मैं सोचा अच्छा बेचारी कवर अप करने की कोशिश कर रही है, कुछ तो बोलेगी ना। तो अपने लप्पू जनाब की गलती को छुपाने के लिए madam ने कहा कि भाई हुआ ये था कि एक तो इस बार मेरा बेबी है, छोटा है, तो मैंने ही इनको कहा था कि आप बैंगल्स मत लाइएगा, और ऊपर से ऑलरेडी इतनी सारी बैंगल्स पड़ी हैं डब्बे के डब्बे। पता लग रहा था कि madam और जनाब का अच्छा घमासान युद्ध हुआ है, क्योंकि जनाब madam को भूल गए, भूले नहीं, सॉरी सॉरी, उनको सब कुछ याद था, उनको चूड़ी वाला ट्रेडिशन याद था, उनको ये भी याद था कि जाहिद को कहना है कि मेरी बहन के लिए ले जा भाई चूड़ियाँ, पर वो अपनी वाइफ के लिए डेलिबरेटली नहीं लेके गए। और ये पूरा सिनेरियो, पूरी पोल साहिबा ने बड़े अच्छे से खोली है। देखा जाए तो अच्छा ही हुआ, जनाब की असलियत भी तो दिखलाजा हो ही गई ना। जनाब दिखलाजा देखते थे और अब जनाब की असलियत साहिबा दिखलाजा, तो बड़ा अच्छा लगा। madam से मैं कुछ सवाल करती हूँ कि madam एक चीज़ बताओ, आप आपके पास सूट की कोई कमी है? नहीं है। आपके पास बतेरे सूट हैं, शायद इतने सारे हैं कि अनगिनत से भी ऊपर होंगे, और आपने कितनों को अभी तक पहना भी नहीं होगा। हर तीसरे महीने, सॉरी सॉरी सॉरी, हर महीने ईश्वर कलेक्शन जाके वहाँ से कपड़े बनवा के रद्दी की तरह बेड के अंदर स्टफ करके फिर नए कपड़े आप लेने जाते हो, तो वो कपड़े भी तो इतने ही थे कि आप वापस से ना बनवाओ। बट हम सब लोग जब कोई त्योहार आता है तो यूजुअली नए कपड़े क्यों लेते हैं? To celebrate that occasion, that festival, that auspicious day. तो अगर बैंगल्स डब्बे भर के थे तो ईश्वर कलेक्शन से कपड़े क्यों लिए? वो भी तो ऑलरेडी थे आपके पास। बट आपने लिए ना, आप बनवाने गए। हाँ वो अलग बात है कि साहिबा के जाने के बाद, बट ठीक है भैया, आपको शायद वो इतनी पसंद नहीं है कि ईद की शॉपिंग उसको टाइम से करवा देते। जैसे आप लोगों को तो पता ही नहीं था कि कौन से दिन जा रही है। इतना वक्त वो रही, पर अपनी बहन को ईद की शॉपिंग नहीं करवाई, क्योंकि उसने जो भी कुछ किया, शेड थ्रो किया, बड़ा दिल को बुरा लगा। हालांकि मेरे ख्याल से लप्पू जनाब को आईना ज़रूर दिखाया साहिबा ने, और कहीं ना कहीं madam के सामने भी सच्चाई रखी कि लप्पू जनाब is good for nothing. And वो तो दिख ही गया कि एक ईद के लिए वो बैंगल्स भी नहीं ला पाया। और उसके बाद इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि खुद की बात खुद ही से डिफेंड करता, खुद ही कोई तर्क रखता, वितर्क रखता नहीं। हमेशा madam पे ठीकरा फोड़ता है कि तुम आगे आके बोलो कि तुमने ही मना किया था, कि तुम इस बात की एक्सप्लेनेशन दो। वो जो डब्बा सबसे छुपा रहे थे वो क्यों फूकते हैं जनाब? हर बार जो है वो madam का सहारा ये लोग लेते हैं। हालांकि दूसरी ओर madam के साथ ये लोग क्या करते हैं, वो बात जो है मेरी सब्सक्राइबर है उन्होंने हाईलाइट करी है, तो उनका मैं कमेंट पढ़ने जा रही हूँ। इन्होंने लिखा है कि hope you read my message चाहे बिल्कुल मैं पढ़ रही हूँ आपका message. It's so irritating that whenever anybody would troll so एब एंड प्यारी ननद, हमारे शब्दों में नाइव ननद, तो madam को ये लोग बिठा देते हैं और फिर उन्हें कहते हैं कि आप क्लैरिफाई करो, जैसे कि उन्होंने बैंगल्स के केस में करा। इन्होंने आगे मेंशन करा है कि जब बात आती है चालू आपी की और सौ एब की, तो ये दोनों जो हैं ये कभी भी अपनी तरफ से कोई clarification नहीं देते। जब शादी के दौरान madam को ट्रोल किया जा रहा था तो कोई डेडिकेटेड वीडियो या फिर कोई ऐसी क्लिप नहीं डाली गई जहाँ पे सो एब और चालू आपी जो हैं ये दोनों के दोनों आगे बैठ के इन्होंने बोला हो कि नहीं इसमें आ, कोई गलती नहीं है madam की, and that all of this was their choice, या फिर उनकी मर्जी से कपड़े बने हैं। और इन्होंने ये भी लिखा है कि बैंगनी रंग इतना पसंद है साहिबा को कि आपको हाल ही में पता है ये कहीं गई भी थी तो इसने कहा था मुझे तो पर्पल कलर पसंद है, बहुत ही खरीदती भी है। उस टाइम पे जब सब ट्रोल कर रहे थे कि ये क्या कर दिया, बैंगन बना दिया एंड ऑल ऑफ that, तब इसने बिल्कुल आगे आके नहीं बोला कि आप ऐसे क्यों कह रहे हो, मेरे पसंद से सब बना था, I approved everything, मैंने ट्रायल्स करे थे। कोई भी दुल्हन ऐसी नहीं होगी जो ट्रायल्स करके you know trials के बगैर कोई कपड़े पहन ले। तो ऑब्वियसली सालू आपी जो हैं या फिर चालू आपी जो हैं उन्होंने पहने होंगे कपड़े और उन्हें पसंद होंगे, उनके हिसाब से बने होंगे।
तो
उनको भी आगे आके इसी तरीके की एक्सप्लेनेशन देनी चाहिए थी, भाभी को सपोर्ट करना चाहिए था। तब जब उनकी पूरी लाइफ जो है स्टार्टिंग से अब तक जो सेट कर दी है ना madam ने करी है और किसी ने नहीं। तो बहुत बुरा लगता है ये देख के। नहीं बुरा हमें नहीं लगता, सॉरी सॉरी madam को लगता होगा, हमें काहे को लगना है, जैसे को तैसा मिल रहा है और हमारे सामने पूरी पिक्चर चल रही है। हाँ ये ज़रूर है कि अगर हम इस पर्सपेक्टिव से देखें कि कितना madam ने करा दोनों के लिए, तो लास्ट टाइम भी मैंने कहा था, अभी भी मैं कहूँगी कि इतना बुरा बिहेवियर जो है साहिबा का वो नहीं होना चाहिए और ना ही जनाब लप्पू जनाब का होना चाहिए। उन्हें समझना चाहिए कि जो सामने वाला है वो भी इंसान है। बट वही बात आती है ना, जब सामने वाले ने कुछ लोगों को पास्ट में इंसान नहीं समझा तो अब उनके साथ जब वैसे ही होगा जैसे को तैसा होगा तो फिर कैसा होगा, मतलब ऐसा होगा जैसा आपको उनके व्लॉग में देखने को मिल रहा है। एक कितनी सौ रुपए की, डेढ़ सौ रुपए की, कितनी की चूड़ियाँ थी, अगर चाहता तो अपने दिल से खरीद लेता और कह देता कि देखो अभी थोड़ी देर के लिए पहन लेना और जब उसको उठाना हो तो उतार के रख लेना।
It's almost like चाँद बाली पहन के madam नहीं सोती, जरी के कपड़े पहन के या गोटे लगे कपड़े पहन के तो madam ने कभी बच्चे को गोदी में नहीं लिया होगा ना। तो ये सब कुछ जो वो खरीदती हैं या अभी भी खरीद रही हैं या फिर जो जनाब दिखलाजा में कपड़े पहन के गई थी बनवा के अमील भाई से, तो वो इवेंचुअली स्टोर ही कर दिए। और कोई भी हम अगर कोई ओकेजन पे कपड़े पहनते हैं, थोड़ी देर के लिए पहनते हैं, सबको पता है घर पे हम पहनते हैं, हम फोटोज़ लेते हैं, फिर चेंज करके बैठ जाते हैं। तो बहुत ही क्लियर है कि हाँ, जनाब के दिल में madam के लिए वो रिगार्ड्स, उतना उस एक्सटेंट का प्यार नहीं है जैसा जुनूनी प्यार, जैसा पागलपन madam के दिल में और दिमाग में है जनाब को लेके, जो बच्चे को ले ले फिरती थी। जनाब दिखलाजा के हर शो में, हर रिहर्सल में, हर पॉइंट पे वो गई हैं। और एक जनाब हैं जो जानते बूझते सामने देख के भी बैंगल्स को मना कर रहे हैं। और फिर madam ने भी कहते ना वो छोटा सा वो एक मार ही दिया पॉइंट जनाब को कि हाँ, हमेशा का जो <laughs> ट्रेडिशन होता था ना ये लाते थे <laughs> वो नहीं लाए इस बार क्योंकि <laughs> बहुत हैं ऑलरेडी डिब्बे। बाय गॉड ऐसा लग रहा था उस टाइम पे जनाब की शक्ल को देख के साहिबा ने अपना काम बड़े अच्छे से कर दिया और वो आग लगा ही दी जिसकी शुरुआत अपने व्लॉग से उसने करी थी। And this is wrong on her part. For us it's pure karma that's happening with madam, but on her part it's wrong because आज ये जो इतना खर्चा कर पा रही है अपने, जो इसका भी एक लप्पू जनाब तो इसका भी है, वो भी लप्पू है, वो तो लप्पू प्रो मैक्स है, तो उसको जिस तरीके से ये पाल रही है अपने पैसों पे और जितना वो खर्चा एक्सटेंसिवली करवाता है वो सब कुछ ये कर ही पा रही है because of madam. सोचो आप लोग, ये कैसी है साहिबा कि जो इंसान इसके लिए इतना कुछ कर चुका है उसके लिए भी इतना मतलब इस हद तक बुरा कर देती है कि वो घर में इसी के सगे भाई भाभी के लड़ाई हो जाती है। और तो क्या ही मैटर करेंगे इसकी लाइफ में जो लोग पुराने भी रह चुके हैं, जब ये जो सगे रिश्ते हैं उनके साथ ये ऐसा कर रही है। इसको बड़ा मज़ा आता है व्लॉग्स पे फिरकी लेना, बट ये तरीका है, ये चाहती है बात को इग्नोर कर सकती थी। और उससे भी बड़ी बात ये है कि जनाब चाहते तो everything could have been sorted. मतलब जितना हो सकता है ना सेल्फ रिस्पेक्ट को कुचलने वाली बात जो जनाब है वो करते हैं madam की, और वो हमें दिखता है क्योंकि जानते बूझते चूड़ियाँ ना लेना और अपने साले साहब को कहना कि भाई तुम लो, आ, मुझे नहीं लेनी, you know ऐसे कौन करता है। आप लोग सोचिए कि कितना नापसंदीदगी हो गई है जनाब के दिमाग में with respect to madam, even after the fact कि she has left no stone unturned to वो घेरा तंग करने वाली बात। जो पहले मेरी पॉडकास्ट सुन चुकी है उनको पता होगा घेरा तंग कैसे करती है madam. यार मतलब ट्रॉफी तक पहुंचा दी, और क्या चाहिए जनाब आपको? ट्रॉफी चाहिए थी, चाहे असली चाहे नकली, उससे क्या मैटर करता है ना। मतलब बच्चे की तरह पालती है and this man can not get one set of bangles. और ऊपर से ये कहती है कि मेरे पास तो बहुत थे। मतलब ये क्या ही बहाना था madam, शायद आपका मास्टरमाइंड दिमाग बिल्कुल ठप पड़ चुका है because इस बार पहली बार इन्होंने ऐसा एक्सक्यूज़ दिया जो किसी के गले से नीचे नहीं उतर रहा।
सबको समझ में आ रहा है कि व्लॉग के बिल्कुल स्टार्टिंग में इस तरीके से उनको बिठा के एक्सप्लेनेशन देना, he is just covering up his own mistake mistake नहीं sorry deliberate attempt of showing madam कि भैया I am done with you अब मुझे आपके लिए कुछ special नहीं करना। And he was the one who used to make those vlogs जो अगर आप इनके पुराने वाले देखेंगे, उनका टाइटल भी ये है कि special फील कराना चाहिए। अपने पार्टनर को। उसमें एक एक घंटा बैठ के इन्होंने ज्ञान भी दिया हुआ है कि हम तो अपने पार्टनर को जब हो सके तब special फील कराते हैं, हम मौका नहीं ढूंढते, ओकेजन नहीं ढूंढते, बिना ओकेजन के भी एक दूसरे को special फील कराते हैं। एंड uh, अभी देखिए किस तरीके से जनाब की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। So it is clear madam now तो अब तो प्रूव ही हो गया। And that is all because of your favourite naive ननद, सॉरी डॉटर जैसी uh, ननद, जिसने माँ जैसी भाभी को बिल्कुल ही साइड लगा दिया। एंड how. खैर आज के लिए इतना ही। I hope आज की पॉडकास्ट आपको पसंद आई हो। अगर आपको आई है तो आपको पता है आपको क्या करना है, you have to like share and subscribe to Aaj Ki Chaye. फरी बच्चों को खाना खिलाते रहिए, जिसमें कैट्स, डॉग्स, गौ माता सब आते हैं, और पानी का बोल उनके लिए घर के बाहर रखना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।